Welcome to SSS defence academy. Friends, आज के इस वीडियो सेशंस में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं RRC South Eastern Central Railway GDC का जो एग्जामिनेशंस गुड्स गार्ड्स पोस्ट के लिए 2 जनवरी 2022 को कंडक्ट हुआ था और उस एग्जामिनेशंस में जो जीके के 30 क्वेश्चंस पूछे गए थे, आज के इस वीडियो सेशंस में उन 30 क्वेश्चंस का ऑफिशियल आंसर्स देने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए फुल वॉच कीजिएगा। आने वाले ग्रुप डी एग्जामिनेशंस और साथ में एनटीपीसी सीबीटी 2 एग्जामिनेशंस के लिए ये सभी क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट्स रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, 2 जनवरी 2022 को गुड्स गार्ड्स का जो एग्जामिनेशंस कंडक्ट हुआ था तो उसमें जीके के 30 क्वेश्चंस, मैथ के 30 क्वेश्चंस, रीजनिंग के 40 क्वेश्चंस पूछे गए थे और पेपर में ये सभी क्वेश्चंस मिक्स थे, मतलब जीके फिर मैथ, रीजनिंग फिर मैथ, मतलब प्रॉपर ढंग से क्वेश्चंस नहीं थे। लेकिन मैं आपको जो जीके के 30 क्वेश्चंस पूछे गए थे उन सब का एक साथ कलेक्शंस दूंगा, देख सकते हैं हैंड नोट्स के माध्यम से। यदि आप ऑफिशियल पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं टोटल क्वेश्चंस का, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर आपको ऑफिशियल पेपर देखने को मिल जाएगा। और देखिए 2 जनवरी 2022 को स्टेशन मास्टर का भी एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ था, तो उसका भी मैं आपको ऑफिशियल पेपर प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम पे, और साथ में उसका हैंड नोट्स भी प्रोवाइड करूंगा, तो चैनल से जुड़े रहिएगा। देख सकते हैं प्रॉपर ढंग से सभी क्वेश्चंस को इंक्लूड कर दिया हूं और ये ऑफिशियल आंसर्स है, ये ना सोचिएगा कि फेक है, ठीक है। जो भी कैंडिडेट एग्जामिनेशन दिए हैं तो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं प्रॉपर ढंग से। चलिए देरी ना करते हुए सभी क्वेश्चंस को एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। एक बाइट बराबर होता है, तो ये 8 बिट्स के बराबर होता है। थर्ड क्वेश्चन पूछा गया था, वर्ष 2021 के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो देखिए दो लोगों को प्रदान किया गया है, एक तो मारिया मुराटोवा और दूसरा दामित्री मुराटोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के सबसे ऊंचे एयर प्यूरीफायर टावर का निर्माण कहाँ किया गया है? तो चंडीगढ़ में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 33वां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक्स खेल 2024 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये पेरिस फ्रांस में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत का मानक मध्याह्न रेखा है, तो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी जो रेखांश है ये मानक मध्याह्न रेखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जम्मू कश्मीर में दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्च ब्रिज का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो चिनाब नदी पर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उत्तराखंड में स्थित है, काफ़ी फेमस भी है क्वेश्चन ये। ग्रीन हाउस गैस प्रभाव से क्या आशय है? तो देखिए ग्रीन हाउस गैस प्रभाव से आशय है पृथ्वी के ऊपरी सतह द्वारा सूर्य ऊर्जा को कैद कर लिया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो तान्हाजी द अनसंग वॉरियर को प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान में संविधान संशोधन पर करने की प्रक्रिया को कहाँ से लिया गया है? तो संविधान संशोधन करने की प्रक्रिया को दक्षिण अफ्रीका के संविधान से अपनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वतंत्रता दिवस 2021 की पूर्व संध्या पर किसे मरणोपरांत अशोक चक्र से सम्मानित किया गया है? तो श्री बाबूराम को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बृहत्तर यानी ग्रेटर हिमालय का दूसरा नाम क्या है? तो हिमाद्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एशिया का नोबेल कहे जाने वाले रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 के विजेता कौन है? तो देखिए ऑप्शंस में दो ही लोगों का नाम दिया गया था, एक तो डॉक्टर फिरदौसी काद और दूसरा मोहम्मद अमजद साकिब, इन दोनों को दिया गया है और लेकिन और चार लोगों को दिया गया है। आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा वो चार लोग कौन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति अपने पद से त्याग पत्र देना देना चाहे तो वो किसे देंगे? तो उपराष्ट्रपति को देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक द लाइट ऑफ एशिया किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये जयराम रमेश के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरदार वल्लभ भाई पटेल किस नाम से जाने जाते हैं? तो भारत के बिस्मार्क के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, न्यूमोनिया एक जीवाणु जनित रोग है जो किस प्रकार के जीवाणु द्वारा फैलाया जाता है? तो कोकई जीवाणु द्वारा फैलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रिजर्व बैंक का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो रिजर्व बैंक का प्रतीक चिन्ह है ताड़ के वृक्ष के आगे बाघ, ठीक है, ताड़ के वृक्ष के आगे बाघ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 2021 में तेरहवें ब्रिक्स सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश द्वारा किया गई द्वारा किया गया? तो भारत के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटिंग कंप्यूटिंग के क्षेत्र में जो इनियक का पूर्ण रूप क्या है? तो इनियक का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो electronic numerical integrated and computer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसको कार्बोलिक अम्ल के नाम से जानते हैं? तो फिनॉल को जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा कर प्रत्यक्ष कर है, यानी डायरेक्ट टैक्स कौन सा है? ऑप्शन दिया था विक्रय कर, उत्पाद कर, संपदा कर, मनोरंजन कर। तो इसमें जो डायरेक्ट टैक्स है ये है संपदा कर। इसके अलावा डायरेक्ट टैक्स टैक्स में टैक्स में इनकम टैक्स, जो कारपोरेशन टैक्स, ये सभी क्या आते हैं? डायरेक्ट टैक्स में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित हार्बल पार्क कहाँ है? तो चमोली उत्तराखंड में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जापान में आयो आयोजित टोक्यो ओलंपिक्स 2020 का शुभंकर क्या था? तो ये था शुभंकर मीराय टोवा, मीराय टोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य का रंग लाल क्यों दिखाई देता है? तो देखिए, सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य लाल इसलिए दिखाई देता है क्योंकि लाल रंग का जो तरंग दैर्ध्य होता है ना, ये सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। बाकी रंगों का तरंग दैर्ध्य कम होता है, लेकिन ऑप्शंस में था लाल को छोड़कर अन्य सभी रंग परिकिरणित हो जाते हैं। तो देखिए, लाल को छोड़कर अन्य रंग इसलिए परिकिरणित हो जाते हैं क्योंकि उनका तरंग दैर्ध्य कम होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विकल्पों में से विषम शब्द चुनिए। ये रीजनिंग के क्वेश्चंस में था, बट इसमें मैं जीके में इंक्लूड कर दिया हूँ। जीके के थर्टी क्वेश्चन ही था। देखिए, कह रहा है कि कौन सा ऑड है, ठीक है, चांदी, कांसा, सोना, तांबा। तो देखिए, इसमें जो कांसा है ये एक मिश्र धातु है, जबकि चांदी, सोना, तांबा ये धातु है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कॉन्टेक्स लेंस। देखिए, यहाँ पर कन्वेक्स और कनकेव नहीं, कॉन्टेक्स लेंस का आविष्कार किसने किया था? तो कॉन्टेक्स लेंस का आविष्कार किया है एडोल्फ गॉस्टन यूजन फिक ने किया है। राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली एनपीएस के लिए कितनी आयु सीमा तक के व्यक्ति पात्र होंगे? तो सत्तर वर्ष तक के आयु सीमा तक के व्यक्ति पात्र होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एलईडी का आविष्कारक, एलईडी का आविष्कार किसने किया था? तो निक होलनायक ने, होलानायक ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस रेलवे जोन ने 3.5 किलोमीटर लंबाई की सबसे लंबी मालगाड़ी वासुकी को लॉन्च किया है? तो किस रेलवे जोन ने? तो वो है दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे जोन ने इसे लॉन्च किया है। और ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे लंबी मालगाड़ी का नाम क्या है, तो वासुकी है, ये भी याद रखिएगा। तो I hope कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो यदि अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में ये वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।